इसे क्या बैठे हो उठो ओफिस नहीं जाना जाना तो था जाना है तो जल्दी उठो नहा कराओ इतने ठंदे में कौन नहाएगा नहीं नहाता पिछले दस दिन से नहीं नहाया है जाओ नहालो दिखता नहीं दस दिन से मौसम कितना ठंदा है ठंदा जा गरम चाय बना कर ला पता नहीं अपने आपको क्या समझते हैं, मेरी तो सुनते ही नहीं है एक दिल प्यार से बात नहीं करते, समझ में नहीं आता क्या करूँ मन करता है माय के से लिजाओ जब देखो नहने के पीछे पड़ी रहती है क्या बत्तमी जी है? आप नहने से डरते क्यों हो? बेटा काईदे में रहो अगर दिमाग गरम हो गया, उल्टा लटका कर फिरिच के ठंडे पाली से नहलाओंगा क्या बत्तमी जी है? क्या हुआ? क्यो डाट रहे हो बच्चों को? चाई! क्या? अरे चाई कहा है? चाई! चाई पत्ती खतम हो गई है अगर चाई पत्ती खतम हो गई थी तो कल क्यों नहीं बताया? मैं ओफिस से घर आते वक्त ले आता बोला तो था कल ओफिस जाते काईब मैंने बोला तुम्हारे पैंटी की जेब में सामान की पड़्ची रखी है घर आते टाइम सामार लेके आना, लेके आए पड़्ची देखी नहीं, भूल गया जब दिमाग एक जगह रहेगा, तभी तो देखोगे अहाँ, ठीक है, भूल गया था क्या ठीक है? अरे, बोल तो दिया, भूल गया था क्या भूल गया था? अगर मेरी गलती होती, अभी तक पूरा घर अपने सर पर उठा लेते अब भूल गया था तो क्या करूँ, मर जाओ जिवार पर अपने सर पटक के फोड़ दू पापा, शान्त शान्त, शान्त मैं लेके आता हूँ, दुकान से चाय पत्ती मैं भी चलूँगा दुकान में हाँ, हाँ, कंधे में बैठ चल, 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 चल कपड़े तो बहान परिशान हो गई हूँ इस घर से अंकल, नमस्ते आँ, नमस्ते, इतने ठंडे में नंगे क्यो घूम रहे हो ये हमारा स्टाइल है हाह, क्या लेना है, बोल एक पैकेट चाय पत्ती दे दो और मुझे चोक्ले पायसे दे पैसे, पैसे तो नहीं लाया हूँ फिरी मी दे दो मुझे भी फिरी मी दे दो तुम दोनों की बाप की दुकान है जब फिरी मी दे दू कहां कहां से आ जाते हैं छोकरे दुकान से बाहर निकलो निकला अंकल फिरी मी दे दो बेटा फुटबॉल की तरहे ऐसे उचालूँगा सीधे अपने घर पहुचेगा मेरे भाई चल चल बाहर चल अंकल मैं सामने दुकान में सामान लेने गया था तो वो दुकान वाले अंकल कह रहे हैं आपके दुकान से सामान मत लेना बोल रहे थे आप एक नंबर के कुट्टे हो कुट्टे मैंने कहा नहीं वो कुट्टे नहीं है सही बोला तुने बोल रहे हैं नहीं नहीं कुट्टा है वो कुट्टा है कुट्टा है तीन बार कुट्टा बोला मुझे बहुत रोना आया आपको कुट्टा नहीं हूँ मैं उसे अभी बताता हूँ मैं उसके हाथ पैर तोड़ दूगा अंकल आप इतने बने दुकानदार और वह छोटा पिद्दी सा दुकानदार आप उसके दुकान में जाकर लड वहीं आके मारूंगा अंकल मैं सामने दुकान में सामान लेने गया था तो वह दुकान वाले अंकल बोल रहे हैं आपके दुकान से सामान मत लेना मैंने कहा क्यों नहीं लूँगा मैं तो लूँगा तो बोल रहे हैं आप गंदा घटिया बेकार और सड़ा हुआ सामान यह क्योंकि आप बहुत अच्छे हो आपके बारे में कुछ कहता है एतने बड़े दुकांदार और वह छोटा आप उसके दुकान में लड़ने जाओगे मुझे हसी आ रही है मैं कहके आता हूँ बोलो क्या कहना है उसे बोलना कही दिखना मत वरना मैं तेरे हाथ पैर तोड़ दूँगा क्या कह दिघना आता हुँ पहले थोड़ा सामान ले लू अहां क्या लेना है जल्दी बता एक पैकेड चाय पत्ती दे दो और इसको एक चौकलेट दे दो ये ले अब बता उसने क्या बोला उसने बोला, हिम्मत है दो, मेरी दुकान में आकर गड़ाई कर उसने ऐसा बोला, उसने ऐसा बोला, हट हट, मैं उसे आज नहीं छोड़ूँगा हाँ हाँ, जाओ जाओ, उस दुकानदार को बहुत मारना भागाओ